डाइजेस्टिव सिस्टम याने की पाचन तंत्र या यू कहें अनियंत्रित खान पान जो सीधा पाचन तंत्र को प्रभावित करता है और ठीक से पाचन क्रिया नहीं हो पाती एसे में आज आपको कुछ खास उपाय बताते हैं जिसे आप अपना कर सेहत लाब उठा सकें उपाय नमबर एक त्रफ़ला चून कब्ज वजन और पेट की चर्वी कम करने में है कारगर इसले तत्त को कोलेन से करता है बाहर जरूरी तत्तों को जुटाने में है मददकार पुपाय नमबर दो, भोजन ऐसे करें भोजन चबा-चबा कर करने की आदत बनाएं इससे मिलती है पाचन तंत्र को मजबूती पेद में त्रफ़ला को रामबान अवसद हिमानी जाती है वहीं कब्ज, वजन घटाने, पेट की चरबी को कम करने और पेट की समस्याओं से निजात दिलाने में पूरी तरह कारगर है ये कोलेन से विशले तत्व को बाहर निकाल ले और पोसक तत्व की आउसोसन में ब्रिद्धी करने में अपनी महत्पून भूमी का निभाता है आपको त्रिफला किसी भी आयरुवेट दुकान पर मिल सकता है लेकिन आपको त्रिफला का सेवन कैसे करना है और कितनी मात्रा में लेना है इसके लिए भिसेसक इसे राए लेना बेहत जरूरी है अक्सर देखा जाता है कि खाना खाते वक्त हम सभी का ध्यान खाने पर न होकर सामने चल रही टीबी पर होता है ऐसी इस्थेती में भोजन को चबाकर खाने पर ध्यान नहीं रहता और हम सीधे खाने को निगलने लगते हैं ये आदत पाचन तंत्र पर सीधा वार करती हैं ये से में आपको अपनी आदत सुधारनी होगी और निगलने के बजाए चबाकर भोजन खाना होगा इससे ना सिर्फ पेट की समस्याओं का खात्मा होगा बलकि पाचन तंत्र को काफी मजबूती मिलेगी